मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. मुम्बई एयरपोर्ट पर प्राइवेट चार्टर्ड प्लेन के क्रैश होने की खबर सामने आई है। जानकारी के मुताबिक चार्टर्ड प्लेन बारिश के बीच लैंडिंग के दौरान रनवे पर क्रैश हो गया है। इसके बाद प्लेन दो हिस्सों में टूट गया है और इसमें आग भी लग गई है। ये लाइव तस्वीरें हैं कि किस तरह से ये प्लेन क्रैश हुआ है। जानकारी मिलते ही मौके पर फायर ब्रिगेड की टीम भी पहुंच गई है और आग बुझाने का काम भी शुरू किया गया है। प्लेन में 6 पैसेंजर्स और 2 क्रू मेंबर सवार थे। इनमें से 3 जख्मी बताए जा रहे हैं। घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में भी भर्ती कराया गया है। हादसे के बाद कुछ देर के लिए रनवे को बंद भी कर दिया गया था और इस दौरान विस्तारा एयरलाइंस ने कहा है कि देहरादून से आने वाली एक उड़ान को गोवा के मोपा एयरपोर्ट की ओर डाइवर्ट किया गया है। फ्लाइट यू के एट सिक्स फाइव ये करीब शाम सवा छः बजे गोवा में लैंडिंग करने वाली है। चार्टर्ड प्लेन के क्रैश लैंडिंग पर मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड के अधिकारी ने बयान जारी किया है। प्रवक्ता ने कहा है कि 14 सितंबर को Messrs V S R Ventures Lear Jet 45 विमान V T D B L six यात्रियों और 2 क्रू मेंबर के साथ विजाग से मुंबई के लिए उड़ान भर रहा था। ये विमान मुंबई एयरपोर्ट पर रनवे पर फिसल गया। घटना शाम करीब पाँच बजकर दो मिनट पर हुई है। इस हादसे में कोई हताहत नहीं हुआ है और 3 लोगों के जख्मी होने की खबर सामने आई है।